लाल किताब 1941 गुटके में यही किताब है वो जो अभी मैंने आपको दिखाई है रिकॉर्डिंग से पहले। इसमें पंडित जी रूपचंद जोशी एक शब्द लिखते हैं कि जन्म कुंडली और मकान कुंडली जब दोनों मैच करती हों, एक जैसी हों, तो आपकी जन्म कुंडली ही प्रबल होगी। लेकिन जब जन्म कुंडली अलग चल रही हो और मकान कुंडली अलग चल रही हो तो मकान कुंडली प्रबल होगी। ये सूत्र मैंने कल क्लास शुरू करने से भी सबसे पहले दिया था और आज भी सबसे पहले दे रहा हूं। इसका तात्पर्य ये है कि जब मकान भी आपका, जो मकान का निर्माण है या मकान की वस्तुएं हैं, या किचन किस तरफ है, शौचालय किस तरफ है, कि बेडरूम किस तरफ है, और वैसे ही घिरे आपकी जन्म कुंडली में बैठे हुए हैं, तो सिर्फ जन्म कुंडली के उपाय करके, क्योंकि जन्म कुंडली प्रबल है, फायदा लिया जा सकता है। लेकिन जब दोनों में समानता नहीं है, असमानता हो गई, दोनों अलग-अलग बोलने लगे, तो पंडित जी ने क्लियर लिखा है कि अब मकान कुंडली प्रबल होगी। अब आप ये बता दीजिए कि कौन सा ऐसा आज तक का धुरंधर है लाल किताबी जो मकान कुंडली पे चर्चा करता है। आप करना शुरू करिए, किसी ने नहीं किया उससे आपका कोई मतलब नहीं है, आप आगे बढ़ने की कोशिश करिए, कोई ना कोई तो शुरुआत करेगा, आपको शुरुआत करनी पड़ेगी, आप शुरुआत करिए। और इसका सीधा सा तरीका भी आपको बता देता हूं। मान लीजिए आप जन्म कुंडली के 2 रुपए लेते हैं, जब आपको उसके जीवन में घटने वाली घटनाओं में लगे कि इसके जीवन की घटनाएं अलग हैं, तो आप मकान कुंडली चेक करिए, यानी कि उससे दो चार बातें पूछिए। सामने वाला व्यक्ति बिल्कुल क्लियर जवाब दे देता है आपको कि हाँ, तो उससे थोड़ा सा आप समझौता करिए अपनी इनकम से और उसका घर अगर नजदीक है जाके देख के आइए। क्योंकि फिर मकान के जब तक उपाय, मकान की चार छह वस्तु इधर से उधर नहीं हटाई जाएंगी, आनंद नहीं आएगा। ये बात ध्यान करिए। इस विषय पे <clears throat> गाजियाबाद में एक मेरे मित्र हैं शरद गुप्ता, लाल किताबी हैं पुराने, और मैं तो उनके मुंह पे भी और पीछे भी बोलता हूँ किताबी कीड़ा है वो। लड़का जब भी ऐसा महसूस करता है तो सिर्फ पांच हजार रुपये लेता है और अपने गाजियाबाद क्षेत्र के आसपास दस बारह पंद्रह बीस किलोमीटर में जाके चेक करके आता है। मुझे उसकी टेक्निक अच्छी लगी। आप में से कुछ लोग कह सकते हैं यार पांच हजार में क्या होता है, तो अरे भाई आपको आता ही नहीं है, कम से कम जाके देखोगे तो आएगा ना, प्रैक्टिकल होगा आपका। अरे पांच नहीं भाई, आठ ले लो, सात ले लो, दस ले लो, कहीं ना कहीं तो आपको भी कंप्रोमाइज करना पड़ेगा क्योंकि आप भी तो सीख रहे हैं।
इस बात को समझो। इच्छा शक्ति मजबूत करनी पड़ेगी। सीखने के लिए बहुत सरल तरीका है ये वाला कि आप जाके देखिए। और जो लोग वास्तु की दूसरी विधाओं में पारंगत हैं, वैदिक ज्योतिष, वैदिक वास्तु के नियमों से या महावास्तु के नियमों से, तो वो उस अनुपात में जाके अपना काम करें और बाकी नजर रखें यहाँ पर। क्योंकि लाल कुंडली में, लाल किताब मकान कुंडली किस अनुपात में बोल रही है, तो उनको भी ये चीजें समझ में आने लगेंगी। हर घर में जाएं तो उनके टेबे निकालें ऐसे। चलिए अब कल जहां पे बात छोड़ी थी वहां से शुरू करता हूं। मान लीजिए किसी फैक्ट्री में मशीनरी होती ही है, या किसी दुकानदार दुकान पे भी गल्ला ही होता है, मतलब उनका काउंटर होता है जहां नीचे वो पैसे रखते हैं। इन पर सूरज की धूप आती हो तो दिक्कत हो जाएगी। मशीनरी क्या है? शनि से संबंधित। तिजोरी क्या है? शनि से संबंधित। गल्ला भी शनि से संबंधित। शनि पे सूरज की दृष्टि आ गई है, ऐसे समझ लीजिए। अब आप जन्म कुंडली में मत देखिए इन पॉइंट पे कि सूरज शनि को देख रहा है या नहीं देख रहा है, बल्कि ये समझिए ऐसा होगा ही होगा किसी ना किसी कारण से उसकी कुंडली में। शनि की मशीनरी किसी फैक्ट्री में लगी और वहां पे धूप आ रही है, उसको हटवा दो। सूरज शनि का योग कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार से बना हुआ होगा लाल किताब सूत्रों के अनुसार। ये भी ध्यान करना, सिर्फ लाल किताब के नियम फॉलो करना। ऐसे ही दुकान के गल्ले पे धूप आना, यानी कि शनि सूरज का कहीं ना कहीं संबंध होगा, इसीलिए ऐसा हो रहा है, हो भी इसलिए रहा है, ये सूत्र ध्यान रखिए, नहीं तो ऐसा होगा ही नहीं। तो वहां से हटवा दीजिए। और सूरज शनि मिलेंगे तो फिर मंगल की खराबी आ जाएगी, खुशियां कहां से होंगी। राहु बेचैनी बढ़ा देगा, अकस्मात होने वाले नुकसान बढ़ा देगा, राहु भी तो खराब हो जाता है। अब मशीनरी चलेगी तो आमदनी होगी, या दुकान चलेगी तो गल्ला भरेगा, वो ना होगा, दिक्कत आ जाएगी। सूरज शनि मिल जाएंगे तो सूरज शनि को नुकसान यानी कि हानि करेगा, तो बिक्री कहां से होगी, आमदनी कैसे होगी और मशीनें कैसे चलेंगी।
यानी कि सूरज शनि टकरा रहे हैं, बल्कि सूरज शनि से टकरा रहा है। अब शनि पे सूरज की मार आएगी तो बलि शुक्र की चढ़ेगी। और शुक्र सिर्फ जीवन साथी तक नहीं है, व्यक्ति की अपनी फिजिकल कंडीशन भी शुक्र से संबंधित है। इस बात को भी समझिए। व्यक्ति की अपनी फिजिकल, जैसे जोश खरोश है शरीर का, ये शुक्र से संबंधित है। व्यक्ति सुस्त रहता है तो ये शुक्र की कलाकारी है, सुस्ती। आप लोग देखेंगे जिनके साथ में घर में सूरज होंगे या सूरज शुक्र को पकड़ के बैठा होगा, वो लोग सुबह जल्दी ना उठते होंगे, उनके बेडरूम की हालत अच्छी ना होगी, सुंदर ना होगा, बिस्तर साफ सुथरे ना होंगे, कटे फटे होंगे, सामान तितर बितर पड़ा होगा। और अगर ऐसा व्यक्ति सुबह जल्दी उठने की आदत डाल ले, सूर्योदय से पहले उठ जाए, सब सामान तय करके सलीके तरीके से रख दे, तो ये धीरे धीरे टूटता चला जाएगा, बुराइयाँ कम होती चली जाएँगी, बिस्तर साफ सुथरे रखे इस तरीके से। मान लीजिए किसी मकान में, आप जो कि लाल किताबी हमेशा कहते हैं कि मकान में अंधेरी कोठरी कायम करो। अब उस अंधेरी कोठरी में एक सूत्र तो ये कहता है कि रोशनी ना की जाए, मतलब कि मकान, मैंने कल भी बोला, पहले भी बोल चुका हूं कि कंप्लीट मकान शनि का है, लेकिन छत राहु की है, पलस्तर शुक्र का है, किचन मंगल की है, बेडरूम शुक्र का है, टॉयलेट राहु का है, है ना। इस तरीके से होने के बाद भी मकान शनि का, और शनि के मकान में सभी ग्रहों को स्थान मिला हुआ है, किसी न किसी रूप में कमरे में आके स्थापित है। कोई ब्याह का जोड़ा, पति पत्नी का जोड़ा स्थापित है, बहन बेटी स्थापित है, बेटे का कमरा स्थापित है, किचन है, यानी कि सब कुछ है। तो लास्ट एंड में क्या डिसीजन निकला? <clears throat> शनि को खुश करने के लिए एक कमरा अंधेरा कायम किया जाए, मकान में अंदर जाते समय दाएँ हाथ की तरफ। इस सूत्र को भी थोड़ा क्लियर समझ लीजिए। मकान के अंदर अंधेरा कमरा दक्षिण या पश्चिम में कायम करना अच्छा फल देगा। ज्यादा अंधेरा कमरा होना नो डाउट अच्छा है, लेकिन वो अगर दिशाओं के हिसाब से देखें दक्षिण या पश्चिम में हो तो ज्यादा अच्छे रिजल्ट देगा। और उस कमरे में रोशनी कर ली जाए तो दिक्कत परेशानी खड़ी कर देगा, सूरज शनि का टकराव फिर हो गया। और दूसरा ये है <coughs> कि वहाँ पे पानी का स्थान हो जाए अगर गलती से, और ये दक्षिण और पश्चिम का जो कॉन्सेप्ट है मकान में अंधेरा कमरा कायम करने का, ये शनि का हेड क्वार्टर खाना नंबर आठ से संबंधित है और शनि का पक्का घर खाना नंबर दस से संबंधित है। साउथ की दीवार खाना नंबर आठ, नो डाउट वो राशि के अनुसार देखें काल पुरुष कुंडली में तो मंगल से संबंधित कहा गया है, मंगल वहां वध भी होता है, लेकिन शनि का हेडक्वार्टर है, इस बात को ध्यान कर लीजिए। इस कारण से पश्चिम खाना नंबर दस ग्यारह पश्चिम है, खाना नंबर आठ और तीन दक्षिण है, इस बात को समझिए। लेकिन लाल किताब में जो दक्षिण और पश्चिम में अंधेरा कमरा मकान में एंट्री करते हुए दाएं हाथ की तरफ कहा है, वो शनि का कमरा, यानी कि शनि को एक खास इफेक्ट, शनि को कायम करना, यानी कि शनि को कायम करना, इसका मतलब व्यक्ति और जमीन जायदाद संपत्ति रुपए पैसे में खुशहाली पाए, शनि को कायम करना। और शनि को कायम करने से दूसरा तात्पर्य यह है कि इनके मालिक है किनका, राहु केतु का शनि, इसके एजेंट है राहु केतु। राहु केतु भी उस घर के शांत रहेंगे, रिलैक्स रहेंगे, ठंडे रहेंगे, बुराई पे ना आएंगे। शनि को इसलिए कायम किया जाता है। शनि की एक अंधेरी कोठरी तीन ग्रहों को कंट्रोल कर लेती है। एक तो शनि को तवज्जो दी, चीफ गेस्ट बना के अपने घर में कि बाबूजी बैठिए आके, आप खुश रहिए, हमने आपको सूरज चंद्र सबसे दूर कर दिया जो आपके दुश्मन है। और जैसे ही शनि अच्छा होगा, आप सभी जानते हैं कि इसके दोनों चेले राहु और केतु वो ठंडे हो गए, शांत हो गए, कंफर्टेबल। अब अकस्मात होने वाली दुर्घटनाएं ना घटेंगी, जो कि राहु का काम है। केतु फालतू की टेंशन भटकाओ, नर औलाद के सुख केतु। इस शनि की अंधेरी कोठरी के लाभ समझिए, जरूर कायम करवाइए। और ये कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से किसी और ज्योतिष विधा में नहीं है, ये लाल किताब से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है। हर घर में ये होनी चाहिए और हमेशा होनी चाहिए। जिनके नहीं है आप कायम करवाइए, जिन्होंने खोल ली है तो उनकी बंद करवाइए। पानी का स्थान इस कोठरी में भूल के भी ना हो, वहां पानी का स्टॉक ना किया जाए, सूरज की किरणें भूल के भी ना आने दी जाए और उसमें कोई खिड़की भी ना बनाई जाए, बस एक दरवाजा अंदर के अंदर हो। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है कि बल्ब ना जलाया जाए, ये भी ध्यान कर लीजिएगा, बल्ब खूब जला सकते हैं, सनलाइट डायरेक्ट ना आए ऐसे।
और अगर इसमें सूरज की किरणें आ जाएंगी तो बहुत भारी दिक्कत करवा देगा, सूरज शनि टकरा जाएगा, राहु बिगड़ जाएगा, मंगल बद हो जाएगा मकान के हालात से भी। अब आपके टेबे में मंगल बद हो या ना हो, लेकिन आपके जीवन में मंगल बद की घटनाएं घट जाएंगी। आपके टेबे में केतु खूब अच्छा नौवें या बारहवें घर का बैठा हुआ था, शनि बिगड़ गया तो केतु के यानी कि संतान के संबंधित भी बचे अच्छे फल मिल जाएं, ये कोई गारंटी ना हो। इस बात को समझिए। किसी मकान के दक्षिण में बाग बगीचा हो, हरियाली हो, दक्षिणी हिस्से में बुध आठवें घर का बोल जाएगा। और आप लोगों को जान के हैरानी होगी कि कई बार ग्रह जहां बैठे होते हैं वहां ना बैठ के सामने वाले घर में अपना असर दे देते हैं। अब जब मैं दक्षिण पे ये हरियाली बाग बगीचा की बात कर रहा हूं, बुध खाना नंबर दो में या खाना नंबर छह में बैठा हो, जबकि आठ की दृष्टि दो पे है, दो की दृष्टि आठ पे नहीं है, तो वो बैठा दिखाई आपको कुंडली में कागज में देगा कि बुध दूसरे घर का है, अरे बहुत बढ़िया राजयोग कारक है, छठे घर का, अरे भाई ऊंच का है, ये सब किससे कहानियां बन जाएंगे, वो बोल आठ में रहा होगा। अब आप देखेंगे बुध दो का है, बुध दो के हिसाब से आप चांदी की ठोस गोली वगैरह दे देंगे। छठे का है, मंदा है या नेक है, वो देख के उसका उपाय कांच की बोतल में दूध या पानी वगैरह, गंगा जल वगैरह दबा देंगे, उससे उस व्यक्ति को कोई लाभ ना होगा। लाभ तो कब होगा, अब ये तो जन्म कुंडली में बोल रहा था, लेकिन बैठा हकीकत में कहाँ है? मकान कुंडली में तो खाना नंबर आठ में बैठा हुआ है। तो कम से कम ये जानकारी लीजिए कि भैया आपके घर में ये चीज दक्षिण में है क्या। और सुन लीजिए, बुध दस में बैठा हो तब भी वो आठ में आसानी से बोल जाएगा। ये सूत्र इसीलिए आप लोगों के आगे खुल के रख रहा हूं कि आप कुंडली में देखेंगे कहाँ बैठा है और वो असर कहीं और का दे रहा होगा। और मैं ऐसा लगभग हर तीसरे टेबे में देखता हूं, हर तीसरे टेबे में। अब आपको अपना अनुभव पैदा करना पड़ेगा, आपको भी एक आध महीने कंटिन्यू आप देखेंगे तो आपको ये सब चीजें ओपन होने शुरू हो जाएंगी। मुश्किल से एक महीने में आप ये चीजें कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ग्रह बैठा कहीं है, दिखाई कहीं देगा, और अक्सर दसवें घर का ग्रह चौथे में और चौथे घर का ग्रह दसवें में अक्सर दिखाई देगा। लगन का सातवें में और सातवें का लगन में अक्सर दिखाई देगा।
तीसरे का नौवें में। <clears throat> हमारे एक विश्व साहब हैं, देहरादून के हैं, वो पीछे कई क्लासों से आ नहीं पा रहे हैं। आज उनकी कॉल थी मेरे पास कि गुरुदेव मेरे पिताजी की सेहत खराब है। मैंने कहा भाई आप अपने बृहस्पति को देखिए। उन्होंने कहा गुरुजी तीसरे में आया है। मैंने कि क्या? कि बृहस्पति। मैंने कि बृहस्पति हो ही नहीं सकता आपके तीसरे में। बोले जी क्या मतलब है? मैंने कहा सौ टका आपका बुध तीसरे घर में बैठा हुआ है। आज भी वो नहीं आए हैं, उनके पिताजी सीरियस हैं, एडमिट हैं। मैंने कहा संभव ही नहीं है। वो मान नहीं रहे थे। मैंने कहा आपने जन्मदिन के बाद कितना कन्या पूजन किया? अब अगर आप इसी को गुटके में पढ़ लें तो वहां क्लियर लिखा है कि बृहस्पति खाना नंबर तीन व्यक्ति बुध की पूजना ना करता हो तो बृहस्पति बृहस्पति ना हो के बुध होगा, और वो बुध खाना नंबर तीन या नौ में बोलेगा। बात समझ लीजिए, पिता के ऊपर आफत आ गई। तीन में अगर बुध बोल गया, जो बृहस्पति है वो बुध तीन में बोल गया तो नौवे को पकड़ के बैठा हुआ है तीन से, और नौवे में बोल गया तो है ही बृहस्पति का स्थान। दादा तो है नहीं, उनकी लगभग उम्र फोर्टी फाइव के आसपास है, दादा तो होगा नहीं। मैंने पूछा भी नहीं। फिर मैंने उनको कहा कि बीमारी क्या है? उन्होंने कहा कि पेट से संबंधित, लीवर से संबंधित। मैंने कहा देखो अब टेवा तो उनका होगा नहीं कि नहीं, मिठाइयां बांटो, थोड़ा मंगल का असर शांत हो जाएगा। धोबी वगैरह को बर्फी खोए की दे दो, मंगलवदी पे होगा, थोड़ा शांत हो जाएगा। और आप कन्या पूजन करो। तो वो कहते हैं जी कन्याओं को क्या दे दूं? मैंने कहा यार तुम उल्लू के पट्टे हो, मैंने थोड़ी ना बोला कि कन्याओं को कुछ दे दो, मैंने कहा पूजना करो। देखो कहां से कहां असर चला गया। अब लिखा वहां बृहस्पति, लेकिन वो बन गया बुध। और ज्यादा बात नहीं हुई, पांच मिनट के अंदर ही बात हुई। मैंने कहा, मैंने नहीं कहा कन्याओं को कुछ दे दो, आप तो यार फॉर्मेलिटी करना चाहते हो रोड पे चलते फिरते किसी बच्चे को, भैया पूरी तसल्ली से पूजना करो। बुध खाना नंबर तीन में बृहस्पति को नेक फल देगा ही, देने ही नहीं देगा। ऐसे समझ लो कि उसे अपने दायरे में बांध के कैद कर लेगा और खुद बड़ा बाबूजी बन के, जैसे जब लड़ाइयां होती है ना बचपन में बच्चे लड़ते हैं तो ताकतवर बच्चा कमजोर बच्चे को जमीन पे लिटा के और उसकी छाती पे चढ़ के बैठ जाता है। आप भी बैठे होंगे, मैं भी बैठा हूं, बचपन तो सबका है। ये हालत कर देगा।
तो उनको समझ में आया कि हाँ जी ठीक है। मैंने कि भाई हॉस्पिटल की जिम्मेदारी किसी और पे छोड़ के श्रद्धा भाव से ये काम करो। तो गिरह क्या दिख रहा है और क्या बन गया है, एक। दूसरा, गिरह बैठा कहाँ है और असर किस घर का दे रहा है, इन चीजों पे। और ये टोटल प्रैक्टिकल पे आधारित है। मैं बार बार कह रहा हूं, जब तक आप लोग सही तरीके सलीके से प्रैक्टिस नहीं करेंगे कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा। और मैं हमेशा अपने जीवन के जो भी तजुर्बे हैं वो देने की कोशिश करता हूं। आठवां घर शमशान का, यम का दरबार, वहां बुध मंदा असर देता है। बुध के लिए सबसे ज्यादा मंदा आठवां घर और बाग बगीचा दक्षिण में, भूल के भी ना हो, है तो उसे हटवाइए। ऐसे ही किसी घर में नॉर्थ ईस्ट में, यानी कि कुंडली के चौथे घर में लाल किताब सूत्रों के अनुसार फ्लश हो, फ्लश टैंक हो, यानी कि राहु हो, तो भैया चंद्रमा के फल खराब कर देगा, पैसे की आई चलाई को भी रोकेगा, दिक्कत परेशानी खड़ी कर देगा। चंद्रमा कमजोर होगा, मन की घर की शांति, घर कलेश वगैरह पैदा होगा। लोग तर्क और कुतर्क ज्यादा करते होंगे उस घर में। अब जन्म कुंडली में दिखाई दे रहा है कि राहु तो जी लगन में बैठा है, लेकिन बोल कहाँ रहा है, चौथे घर में, ये फर्क मिलेगा। अब आपको कुछ लोग ऐसे भी मिलेंगे जिनके नॉर्थ ईस्ट में ही फ्लश है और राहु भी चौथे घर में है, और कुछ लोग ऐसे भी मिलेंगे कि राहु खाना नंबर दो में है, लेकिन वो बोल गया चौथे में। देखिए दो की जड़ है चार, ऐसे भी बोल जाते हैं ग्रह। दो की जड़ चार है, कई बार दो में दिखाई दे रहा है और दिखाई दे रहा है दो में यानी कि नॉर्थ वेस्ट में, और बोल कहाँ रहा है नॉर्थ ईस्ट में यानी कि खाना नंबर चार में। ये चीजें हर तीसरे टेबे में मिलेंगी आपको। हटवाइए, नुकसान देगा। राहु चौथे घर में होगा और कुंडली में कहीं और होगा, हो सकता है दसवें घर में हो और वो चौथे में बोल रहा हो, दूसरे में हो चौथे में बोल रहा हो। कई बार बारहवें में बैठा हुआ राहु भी चौथे में बोल जाएगा। एक पांच नौ मददगार पॉइंट होते हैं।
बारहवें घर से चौथा घर, वैसे काउंट करोगे बारह एक दो तीन चार पांच, तो पांचवा पड़ता है, ऐसा भी होगा, चौथे का भी बोल सकता है। इसलिए मकान कुंडली बना के और तरीके सलीके से लोगों को सुविधाएं देना हमारा फर्ज है। उनके जीवन के दोषों को जितना कम किया जा सके ये हमारा उद्देश्य होना चाहिए। समय बेशक लगता है लेकिन काम हो जाता है। इसी में आगे मान लीजिए शनि छह हो, सॉरी सूरज छठे घर का हो, तो बहुत सारे विद्वान लोग ये ध्यान रखते हैं शनि बारहवें में तब कि पीछे से रोशनी ना आए मकान के। अब लाल किताब कहती है कि सबसे अच्छा घर पूरब फेसिंग, उसके बाद उत्तर फेसिंग, उसके बाद पश्चिम फेसिंग, और बार <coughs> सबसे लास्ट में दक्षिण का मकान, वो उसे निकृष्ट साबित कर दिया है लाल किताब ने। नहीं मानती लाल किताब, अब चाहे महावास्तु वाले एस फोर बोले चाहे कुछ भी बोले, लाल किताब का अपना ढंग है। अब सूरज छठे घर का है, शनि बारहवें घर का है, तो विद्वान लोग बोल देते हैं भैया पीछे से धूप ना आए ध्यान रखो। लेकिन बारहवें घर में शनि हो या ना हो, छठे घर में सूरज हो तब भी ये बात बोलिए। और सूरज छह भी ना हो और शनि बारहवें भी ना हो तब भी मकान के पीछे से धूप आना। मकान का पिछला हिस्सा क्या है? लाल किताब सूत्रों में बस एक दो क्लास के बाद वो सूत्र भी खुल जाएगा, अभी से आप तैयारी शुरू करिए। फ्रंट को पूरब और बैक को पश्चिम माना गया है, इसलिए मैंने ये भचक्कर मकान कुंडली का आपके सामने डाल दिया है सबसे पहले। ये देखिए इस तरीके से ये सूत्र भी काम करता है। मकान की पिछली दीवार से खुला होना नुकसानदायक होगा, क्योंकि पूरब है सूरज के लिए पश्चिम नहीं है। और आपका मकान अब ये पूरब फेसिंग ना हो तब भी नुकसानदायक होगा, उत्तर फेसिंग हो तब भी, और पश्चिम फेसिंग मकान है तब भी ये नुकसान देगा, पीछे से खुला होना। अब दूसरे सूत्रों पे आ जाइए, इसी बेस पे, इसी पॉइंट को लेके। आजकल सेक्टरों में, हमारे गुड़गांव का तो पता है मुझे, जो नक्शा बनता है उसमें मकान पीछे और आगे दोनों तरफ खुले होते हैं। उस परिवार के बच्चे, स्त्री, पुरुष, अगर उनके टेवे में बृहस्पति और चंद्रमा अच्छे नेक नियत हालात के ना हो, या फिर शुक्र बहुत साफ सुथरा ना हो, चरित्रहीनता भरी पड़ी है, और ये चरित्रहीनता इस लहजे तक चली जाती है कि स्त्री को पता हो कि पुरुष चरित्रहीन है, ये गलत हरकत करके आया है या मतलब, अब वो पत्नी को लाके गिफ्ट दे दे तो पत्नी भी चुप होकर बैठ जाती है कि करने दो इसको, मुझे तो गिफ्ट दे दिया। इतनी बड़ी बुराइयाँ क्रिएट करवा देता है जब मकान आर पार दोनों तरफ खुला हो। उस मकान में ऊर्जा जो कि आ रही है हवाओं के रूप में, सूरज की किरणों के रूप में, वो बाहर निकल जाती है, रुकती नहीं है, स्टॉप नहीं है। बीमारियाँ बहुत जल्दी आएँगी ऐसे घर में, ऑपरेशन बहुत ज्यादा होंगे उस घर में, बड़े बड़े, जैसे एक सूत्र है कि चंद्र बारह बुध आठ, तो ऐसे व्यक्ति को लंबे लंबी चलने वाली बीमारियाँ, बड़े खर्चे वाली बीमारियाँ कैच करती हैं। ऐसे हालात पनप जाएँगे। और सुन लीजिए, उनके घर में गर्भपात ज्यादा होंगे। वो औलाद कम पैदा करने की, आज के पढ़े लिखे समाज में ये एक फिल्म सी बन गई है उनके दिमाग में कि लड़की हो गई बहुत है। एक्चुअली उनके दिमाग में ये बातें गिरह डाल देते हैं कि एक लड़की हो गई बस बहुत है और बच्चे करने ही नहीं। ऊर्जा का स्टॉक नहीं है, पॉजिटिव ऊर्जा आई और निकल गई, आर पार हो गई। इस तरीके के बुरे हालात।